इस वीडियो के अंदर हम पेट के कुछ प्रॉब्लम्स के ऊपर बात करेंगे, जैसे कि पेट में दर्द रहना, पेट में जलन होना, गैस बनना और पेट के साथ पूरी तरीके से पेट आपका अपसेट रहना, अपच यानी कि डाइजेशन अच्छे तरीके से नहीं होना। इस बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। क्या ये पूरी तरीके से सही बात है कि इस तरह की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आराम से इशारा करता है इस चीज़ की तरफ कि अब आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। तो यहाँ इस वीडियो में इसी चीज़ के बारे में बात किया जाएगा। वीडियो ओवरऑल बहुत इंटरेस्टिंग, नॉलेज वाला होने वाला, इंपॉर्टेंट होने वाला। अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो दूसरा किसी भी लक्षण की वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि पेट के अंदर जो बदलाव होता है प्रेग्नेंट होते ही, वो बदलाव जो है वो लगभग सभी महिलाओं में होता है, क्योंकि बच्चा जब भी आप कंसीव करते हो तो इस हिसाब से ये चेंजिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं saheli club. अगर पहली बार आए चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। प्रोसेस की अगर हम बात करें तो जब भी हमारा एग जो है वो फर्टिलाइज होता है फैलोपियन ट्यूब के अंदर, जैसा कि आप इस तस्वीर से समझ रहे हैं कि इस फैलोपियन ट्यूब के अंदर एग जो है वो फर्टिलाइज होता है। फर्टिलाइज होकर आकर वो यूट्रस की दीवार से जो होता है वो चिपक जाता है। इसे चिपकते के साथ ही हमारे शरीर में ढेर सारे परिवर्तन आने लगते हैं, ढेर सारे चेंजेस होने लगते हैं। तो इन चेंजेस के बिहाफ पे क्या कहा जाता है कि आपने कंसीव कर लिया। अब हम एक बार उन चेंजेस के बारे में जानते हैं। अगर पहले चेंजेस की बात करें तो आपका जो खाना है वो पूरी तरीके से डाइजेस्ट नहीं होगा, वो आप डाइजेस्ट कर ही नहीं पाती हैं, ये प्रॉब्लम होती है। दूसरी प्रॉब्लम की अगर बात किया जाए, आपको गैस की समस्या होने लगेगी और गैस की समस्या इतनी ज़्यादा होगी कि आपको पूरे दिन में कुछ भी खाने का नहीं मन करेगा। तो ये इशारा करती है कि अब आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। तीसरे अगर पॉइंट की हम बात करें तो वो ये चीज़ें होती है, पेट में जलन की समस्या होने लगती है। जलन क्यों होती है? क्योंकि आपका खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, गैस की प्रॉब्लम होती है जिस कारण। लास्ट और फोर्थ पॉइंट की इसमें हम बात करें, अपने भूख के ऊपर चर्चा करते हैं कि प्रेग्नेंट होते ही किन सारी चीज़ों की क्रेविंग्स बढ़ जाती है। अगर क्रेविंग्स की बात किया जाए तो आपका मन जो होता है वो थोड़ा सा कह सकते हैं फीका सा रहने लगता है, आपको कुछ नमक वाली या तीखी चीज़ों खाने का ज़्यादा मन करने लगता है। तो इस तरह की जो चेंजेस है वो हमारे शरीर के साथ आसानी से होने लगती है और हम आसानी से इस चीज़ को नोटिस कर पाते हैं। यहाँ इस वीडियो में मैंने जितने भी लक्षण, जितने भी सिम्टम्स बताए, ये सारे सिम्टम्स आपके पीरियड मिस होने के एक सप्ताह पहले सभी महिलाओं में अपीयर होने लगते हैं। तो जो भी यहाँ पे सिम्टम्स बताया जाएगा, किसी में ये एक चीज़, जैसे कि अब ज़रूरी नहीं कि ये चारों पॉइंट आप में हो, किसी में सिर्फ गैस की समस्या ज़्यादा होगी, किसी में खाना डाइजेस्ट नहीं होगा, वो समस्या सबसे ऊपर में होगी, बाकी समस्या जो होगी वो थोड़ी थोड़ी होगी। बस ज़रूरत पड़ती है आपको अपने शरीर को नोटिस करने की, खुद को समझने की, और साथ ही साथ अगर आपके डाइजेशन के साथ इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो रही है तो आपके शरीर में पानी की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर आप पानी बढ़ाते हो तब जाकर आपका यूरिन नॉर्मल कलर में आएगा, नहीं तो जिस समय आपको इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती है उस समय आपका यूरिन जो होता है वो डार्क होता है और ये एक टॉप सीक्रेट है हमारी pregnancy को जानने का कि हमारा यूरिन पूरी तरीके से डार्क हो जाता है, डार्क येलो कलर में आ जाता है जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती है। I think इस वीडियो में सारे डाउट को क्लियर कर दिया। अब भी कुछ पूछना है, किसी भी सिम्टम्स के ऊपर बात करनी है तो मुझे नीचे आप कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।